ये विशय महा नियादिपती के अस्तगत होने से जुड़ा हुआ है। सूर्य पुत्र शनिदेव 7 जनवरी 2021 को मकर राशी मही चलते हुए जो कि उनका सुराशी स्थान है अस्तगत हो चुके होंगे। 9 फरवरी 2021 तक जो इनका प्रभाव है वो अस्तगत स्ततियों में ही रहेगा। ये विशय तकनीकी भी है तो अती महत्वपूर्ण भी है। आप पाएंगे कि जो ये नवग्रही विवस्ता है वहाँ दो ग्रहे प्रकाश की स्ततियों के साथ में चलते हैं जहाँ पर सूरिदेव और चंद्रमा प्रमुकता से है इसी वज़े से इनको प्रकाश ग्रहों की संग्या दी कई है तो वहीं 5 तारा ग्रहे है वहीं दो जो राहू और केतु वो छाया वादी पापी ग्रहे है जो की एक तरह से अमतर चेतनाओं को प्रभावित कर देते हैं और भौतिक रूप से इनका कोई भी अस्तित्व नहीं है वहीं आप देखिएगा कि जो मंगल की स्तिती है बुद्ध है ब्रहस्पती है शुक्र है और शंद नहीं आते तो वैसे ही जब ये जो प्रकाश कर रहे हैं शनिदेव इनकी स्तियां धनु राशी में चलते हुए सूरी देव की प्रभाव में आ जाएगी धनु से ये मकर के और गमन करने वाले होंगे तो जब यहाँ पर साथ जनवरी की अप्रोच में सूरी देव का प्रभ मकर के उपर भी होने लगेगा तो शनिदेव अस्तगत हो चुके होंगे और वहीं से 9 फरवरे तक इनके प्रभाव के साथ में यही संग्या चलने वाली होगी आप देखिएगा कि देव गुरु ब्रैस्पती 17 जनवरी को अस्तगत इस्ततियों में आ जाएंगे जब सूरी देव 14 जनवरी को मकर राशी में प्रवेश करेंगे मकर संक्रांते जैसा प्रमुख तेवार भी रहेगा तो वहीं उसके तीन दिन बाद में ही दूसरे प्रमुख तारग रहे अस्तगत इस्ततियों में आ जाएंगे तो इसका समग्र प्रभाव क्या निकल कर आता है आप द लगातार संगर्ष करने पड़ रहे थे कर्म जो की हमने किये उसी के आधार पर अब फल प्राप्त हो रहे हैं किन्तु संगर्षों के साथ में है जो भी मिल रहा है यहां उसमें थोड़ी सी आसानी आपके लिए इन दिनों में आने लगेगी यह एक व्यवस्ता यहां पर न राशी के जातकों के लिए सामने रहने वाला होगा एक बात स्मृतियों में रखनी चाहिए कि शनिदेव की इस्तियां है वो व्यक्ति के जीवन में न्यायोचित मार्ग को दिखाने वाली होती है जो व्यक्ति कर्म के पत के उपर लगातार अग्रसर है अंत्तों गत्वा उ अब सूर्य देव, देव गुरू, मरहस्पती, शनिदेव की स्तियां यहीं मगर राशिक के अंदर चलाइमान रहने वाली होगी, 14 जनवरी के बाद से वहां का प्रभाव अलग है, किन्तु 7 से 14 जनवरी तक का प्रभाव भी शनिदेव के इस आधार के उपर बिलकुल अलग ह आप किसी भी तकनीक संबंधी वशयक शेत्र के साथ में जुड़ाव रखते हैं, आप नियाय विवस्था के साथ में जुड़े हुए वेक्ति विशेश हैं, आप ऐसे कामकाज के साथ में हैं, जो कंस्ट्रक्शन, रियल एस्टेट और वहीं पर एक बड़े भुखंड को लेना और उसको छोटे-छोटे हिस्सों के अंदर बांट कर सेल करना इस कारे के साथ में आप हैं, और साथी साथ में जो तकनीक के अंदर गोड़ स्तियां होती है, बहुत गहरे उतर कर कुछ नया लेकर आना है, उस शेत्र विशेश में भी शनिदेव का प्रभाव बहुत गहरे से निकल कर सामने आता है, एक बात और स्मरतियों में रखनी चाहिए, कि ये मंदचाल के अदिपती हैं, जो भी आपको परिणाम मिलता है, वो ठोस और धीमा मिलता है, किन्तु अस्तगत स्तियों के अंदर वो प्रभाव और जादा कमी के साथ में सामने आता है, आप प्रयास करता है और आकरकार सफलता प्राप्त करता है, ऐसी ही कुछ इस्ततियां आपके लिए हां पर रहेंगी, मैं नेश राशी से लेकर मेन राशी के जातकों के लिए ये चर्चा करूँगा, साड़े साती और ढहिया के अंतराल के साथ में, ये चर्चा थोड़ी सी और प्रमुक्ता से होती चली जाएगी आप इस बात का ख्याल रखिएगा कि इस समय हनुमन तुपासना लगातार करना और वहीं दश्रत करत शनीस्तुत्रम का वाचन और श्रवन करना भी बहुत अरिक आवश्यक रहेगा हो सके तो इस समय अंतराल में आने वाले शनीवार के दि ये जुड़ा हुआ है तो जो भी राशी के जातक अपने लिए यात्राएं और लगातार भागदौर को लेकर चल रहे थे एक रुकावट नहीं थी थकावट नहीं थी वहाँ आपको थोड़ी से रुकावट मिल सकती है और वहीं ऐसा लगने लगेगा कि ये भागदौर कि इस वज़े से हैं हम कहां पहुंचेंगे इस यात्रा के साथ में ये निराशा के भाव कई बार व्यक्ति के कर्म की जागरती को कम करते हैं वहां ख्याल रखना होगा आप कंस्रक्शन संबंधी कामकाज के साथ में हैं बिल्डिंग मटिरिल संबंधी कामकाज के साथ में हैं या आयू समझ लीजिए कि जो सितंबर अक्टूबर का समय अंतराल था किसी कारे की शुरुवात की सफलता की गुंजाईश आप जनवरी और फरवरी के महीने में देख रहे थे, महा थोड़ा सा धीमापन आपके सामने आ सकता है, कत्तई वेचलित होने की आवशक्ताएं नही है तो ये भी द्यान दीजिएगा कि 14 जनवरी से लेकर जो 9 फरवरी तक का समय अंतराल है, आप जुडीशियल सर्विसेस की प्रिपरेशन कर रहे थे या आप अपने लिए एक न्यायोचे ताधार के उपर प्रमोशन की एक्सपेक्टेशन लिए हुए थे, वहाँ एक सलग प्रमोशन दीमापन सामने आ सकता है, वचलित होने की दरकार नहीं है, किन्तु ग्रहस्त जीवन के साथ में जो भी आपके लिए डॉमिनेट करने वाली अप्रोच चल रही थी और क्लैशिस इस वज़े से थे कि हम एक दूसरे को प्रॉपर बेस के उपर सुन नहीं पा रहे है, तो वहीं औरेशब राशिक के लिए नहीं चर्चा करूँ तो आप देखिए कि जो अध्यात्मिक चंतन लगातार बढ़ रहा था, आप प्रतियक कारिये में आनंद को खोज भी रहे थे और वो प्राप्त भी हो रहा था, वहाँ धीमापन आ सकता है, भाग्ये के साथ मे बले ही संगर्श हों, किन्तु व्यक्ति अपने आधार के उपर कर्म को आगे बढ़ा रहा था, वहाँ हलका सा धीमापन आ सकता है, आप अपनी होरस्कोप के अंदर ये भी देखिएगा, कि क्या शनिदेव अस्तकत इस्ततियों में है, अस्तकत हैं, तो यहाँ आपको ज्या बना कर रखिएगा, बहुत जादा बदलाव की इस्ततियों को अपने मन और मस्तश के उपर हावी करके नहीं चलना चाहिए, हाईर एजुकेशन के अंदर जो डिस्टरबेंस बनेंगे, वो कहीं ने कहीं आपको भीतर मन्थन के एक ताकत देंगे, कि हम कहां बढ़ रहे हैं कैसे जाएंगे आगे, यहीं से किसी स्टार्ट अप आली की आप शुरुवात करना चाहते हैं, अपनी एजुकेशन के साथ निवेदन करूँगा, कि थोड़ा सा रोक कर चलने का ही प्रयास करें, यहां जल्दबाजी दिखाने केसेदारी नहीं है, नियाए विवस्ता या फिर कोई भी जूडीशियल सर्विसिस के साथ में आपका जुडाव है, अदेवक्ता संबंदी शेतर विशेश के साथ में आपका हस्तक शेप है, तो जो कामकाज की रप्तार बननी थी अभी-भी के अंदर, वहां थोड़ा सा धीमापन फिर से आपके लिए आ सकता है, जतुन राशी, आप देखिएगा कि धहिया का अंतराल आपको चल रहा है, और साथ जनवरी से लेकर 9 फरवरी 2021 तक के समय को आप खुद के लिए एक रिलीव के रूप में देख सकते हैं, यानि कि व्यक्ति को कहीं न कहीं एक सुकून की आभा में ले लगती है, कि संगर्ष में निराशाएं बनी हुई थी, वहाँ थोड़ी सी कमी आने लगेगी, दनागमन को लेकर बारम बार व्यक्ति फैसिनेट हो रहा था, और फ्रस्ट्रेट भी हो रहा था कि ये हासल नहीं कर पा रहा हूँ, वहाँ नहीं पहुंच पा रहा हूँ, ऐसी सारी ही प्रवर्तियो संतान पक्ष के साथ में जो उलजने बनी हुई थी, उनके जीवन को लेकर जो जो चंताएं आपके सामने थी, और जहां से समाधान सम्मुक नहीं था, वहाँ पर भी आप एक रिलीव की पोजिशन को जरूर प्राप्त करेंगे, ये एक स्पस्ट आदार है, मैटल संबंदी कामकाज में बहुत पहले हुआ करते थे, आज सक्रिय होना चाहते हैं, अस्ठम के शनिदेव की स्तियां जब सूरिदेव के आवरणी प्रभाव शेत्र में अस्तगत इस्तर के उपर आएगी, वही पर इनका सीधा दृस्टी संबंद कर्म के साथ में, धन के साथ में, चमता के साथ में होने वाला होगा, तो बुद्ध परदान राशी के जातकों के लिए ये समय चेतना का है, जाक कर लगातार कारे करने का है, आप जो अपने भीतर का संप्रिशन लगातार एकटा किये हुए थे, और वो लोगों के सामने नहीं आपा रहा था, ये समय एक मजबूत आधार आपके लिए लेकर चल रहा है, और इस मौके को हासल करने के और जरूर अपने कारेओं के साथ में लेकर जाईएगा, तो वहीं करक राशी, ग्रेहस्त जीवन के आधार पर यहां आपको बहुत जादा सावधान रहने के आवशक्ताएं रहेंगी, छोटी छोटी बा चार चांद लगने लगते हैं, उसकी जो हासल करने की और कर्म करने की प्रवर्ती है, उसके अंदर एक तरह से चर्मोत कर्श आने लगता है, यही प्रवर्तियां जो आपके लिए चल रही थी, थोड़ इसी नियून हो सकती है, तो इसी वज़े से कई बार व्यक्ति को क्लै शुलने से क्या अगला समझेगा या क्या अगला व्यक्ति मेरी बात को आत्म साथ करेगा ? जवाब नहीं में है तो फिर आप समझाने के लिए किसी ने किसी मौके का इंतजार करें जब भी कोई इस्तिति उफान के उपर है आप वहाँ पर कितना ही प्रयास कर लिजिए शांती नहीं आ सकती किन्तु जैसे ही डलान आने लगती है और आप वहाँ अपने शब्दों को रखने वाले होते हैं समझदारी इसमें है कि हम ऐसे मौके के साथ में चलने का प्रयास करें वहीं भूमी संबंदित कामकाज और वो भी कोई पुरानी भूमी संबंदित सौधा आठका ह यहां हो सकता है कि आपको धैररी के साथ में थोड़ा सा इंतिजार करना पड़े चांच जनवरी से लेकर 9 फरवरी 2021 तक यह प्रवर्तियां आपके सामने रहेंगी तो वहीं संगराशी के लिए मैं चर्चा करूं तो यहां आपको वाईयू जनत वेकारों से और कोई भी अस किसी तकलीव बढ़ सकती है किन्तु यह तकलीव भी समाधान के अधार लेकर आएगी जब भी व्यक्ति किसी परिशानी से बारंबार दूर होने का प्रयास कर रहा है और वहीं पर उसको यह लगने लगता है कि आप तो इस परिशानी का सामना करना ही होगा आप यकीन कि समाधान का इस तर आप प्राप्त करने के और जा रहे हैं और संग राशी के जातकों के लिए यही प्रवर्ति अब सामने रहने वाली है तो वहीं जो शत्रू परिशान कर रहे थे आप उनको हावी होने का मौका नहीं दें कोई कलीग है जो प्रतियक जगे एक निगाह र रखे हुए है आप उस पर भी गौर करते हैं और अपने कामकाज में अनुशाशन लेकर आते हैं कहीं पर भी किसी भी तरीके की नेगेटिव कमेंट की जो पोजिशन होती है या एग्रेसिव कमेंट की जो पोजिशन होती है उससे बचकर चलते हैं तो नोकरी और व्यापार पर देखिएगा कि जो शेयर मार्केट संबंधी कामकाज होते हैं उसमें आप लॉंगर टम की अप्रोच में चल रहे थे अब आप एक सिस्टेमेटिक प्लैन के साथ में चेंजिस करना चाहते हैं कि नहीं अब तो शॉट टम की तरफ चलना है मेरा निवेदन है कि यहां नौ परवरी तक आपको थोड़ा सा रुक कर चलने का प्रयास करना चाहिए सम्तान पक्ष के साथ चोटी चोटी बातों में जो क्लैशिस निकल कर आती है उसको भी अवाइड कीजिएगा नौकरी पेशा जिवन के अंदर हम यहां पर फ्रस्ट्रेशन में कोई भी दरणय नहीं वाले हों कन्या राशी की जात्कों के लिए ये समय एक बेटर अप्रोच के साथ में जो चल रहा था हलका सा यहां ब्रेक लग सकता है किन्तु उससे आप परिशान नहीं हो जो इस्तियां सामने है सजग रहकर उसको स्विकार करने का प्रयास हम जरूर करेंगे ग्रेहस्त ज जो रास्ते निरबाद गती से बन रहे थे वो यहां पर आपके लिए फ्लो में थोड़ी से कमी लेकर आ सकते हैं उससे भी वचलित और चिंतत होने क्या पशकता है नहीं है तो वहीं तुला राशी आपके लिए ये समय अतिमेहतुपूर्ण कहा जाएगा क्योंकि डहिया का अंतराल चल रहा है और वहीं चतुर्त के शनिदेव की स्ततियां है जो भूमी संबंदित कामकाज अठके हुए थे 20 नवंबर के बाद से ही 7 जनवरी और उसके बाद जब मलमा समाप्त हो जाएगा 14 जनवरी के बाद से आपके लिए मैं अधिक रिलीफ यहां देख सकता हू कर्म के साथ में जो निराशा और आलस्य बना हुआ था व्यक्ति का कोई बड़ा कारे पूर्ण नहीं हुआ वो छोटे कारे के और भी उत्साह नहीं रख पा रहा है वहीं अब आपको इन दिनों में लगने लगेगा कि नहीं जो भी सामने है उसको हासल करने के और जाना है ये प्रवर्तियां कहीं नहीं मानसक स्तर के उपर व्यक्ति को संतुस्ती देने वाली हो जाती है और यही आभा और आधार आपके लिए रहेगा दूसरे स्तर के उपर आप ये भी देखिएगा कि सर्विस इंडिस्ट्री संबंधी कामकाज में लंबे समय से किसी निवेश क और आप जाना चाह रहे थे नौकरी पेशा जीवन जो की कंस्ट्रक्शन या फिर कोई भी ऐसा शेतर विशेश जो की शनिदेव के साथ में चलाए मान रहता है उनका अदिपत्य रहता है ऐसे शेतर के अंदर अब आप परिवर्तन के और जा सकते हैं आत्म विश्वास फिर शनिदेव के अस्तगत प्रभाव के साथ में कम होने वाली हो सकती हैं दूसरे आधार के उपर ये भी समझना होगा कि भाईयों के साथ संबंधों में बड़ी ही मुश्किल से दोस्तों के साथ संबंधों में बड़ी ही कश्मकश के साथ में सुधार आये थे वहां फिर से आ थोड़ा सा गैप बना कर चलने का प्रयास जरूर करें वही संतान पक्ष की सक्षा को लेकर बहुत बड़ा निरना आपको लेना है मेरा निवदन है कि 9 फरवरी के बाद में ही आपको उस और गमनचील होना चाहिए उसके पहले थोड़ा सा रुख जाना आपके लिए हित कर रहने वाला होगा वरिश्चिक राशी के जात्कों को चाहिए कि आप इंस्टेंट बेस के उपर यहां कोई भी नरणाय लेने से बचें वहां अपनी रफ्तार को कम करके रखना ही हित कर आपके लिए रहने वाला होगा तो साथी साथ में चोटी चोटी यात्राएं जितनी इसपस्ट ताके साथ में की जाए उतना ही उत्तम है यहां बहुत ज़ादा रफ्तार आपको नहीं बढ़ानी चाहिए तो वहीं धनुराशी यहां आप इसपस्ट तोर के उपर देखें कि जो साड़े साथी का अंतिम प्रवासकाल चल रहा था जिसने एक पॉजिटिव रिजल्ट की पूरिशन को आपके लिए बनाया था यह समय कहीं न कहीं एक सिस्टमेटिक फ्लो को फिर से लेकर आएगा साथ जनवरी से लेकर νौ फर्वरी तक के समय अंतिराल को very precise note मैं ये भी कह सकता हूँ कि 14 जनवरी से लेकर जो यह साथ फर्वरी और नौ फर्वरी तक का अंतिराल है यहां आपके लिए और अधिक तिवरता रह सकती है दनागमन जो अठका हुआ था उसके लिए बारम बारा प्रयास कीजिएगा और जिस भी व्यक्ति के साथ संबंदों के अंदर दिक्कत थी वहां पर भी सुधार का प्रयास विश्वास के साथ में कीजिएगा पुरानी भूमी संबंदित कोई भी सौधेबाजी देखिए जो भी पुरानी भूमी होती है वो भी कहीं न कहीं शनिदेव संबंदि कार्याधार के उपर जोड़ी होती है वो सौधेबाजी एक रिलीफ नहीं दे पा रही थी और आपको कहीं न कहीं अभी पुन्जी की आवशक्ता थी, यहां पर की गई मैनत आपको एक तरह से फिर से फ्लो की और लेकर आ सकती है, यह दूई सुभाव यह राशी के जातकों के लिए एक महत तुपून आधार है, हेडन प्रब्लम्स यहां साइड लाइन होते चले यह उसमें भी आपके लिए कती और प्रगती दोनों ही नहतारत रहने वाली है, कहीं पर भी कोई ऐसा अटकाव और भटकाव नहीं है, यह समय है जो की एक प्रमुक आधार आपके लिए लेकर आ रहा है, बहुत लंबे समय के संगर्शों के बाद में जब व्यक्ति के जीव का दर्शन इतने वर्शों से देखा है, अब यह समय जैसे जैसे आगे बढ़ेगा, आप विश्वास मानिए, धनू राशी के जातकों के लिए समाधान की उसी प्रगती को लेकर आने वाला होगा, आप बारम बार कर्म कर रहे थे, किन्तु कर्म के साथ में सफलता बहुत द देखिएगा कि जो संगर्शों के मद्या आधार के अंदर आप चल रहे थे, वहां हल्की सी कमी महसूस होगी, और वहीं पर आप खुद को सुकून के साथ में लेकर चल पाएंगे, ग्रहस्त जीवन के साथ में जो कई बार डॉमिनेट करने वाली अप्रोच होती है, लगता करम में वर्दी होगी, नौकरी पेशा जीवन के अंदर कोई प्रमोशन अटकी हुई थी, और शनिदेव आपकी कुंडली के अंदर जो लगन कालिक विवस्ताएं हैं, वो उसके साथ में अस्तगत नहीं है, हमारे द्वारा प्रस्तुत ये राशिफल आपकी चंदर राशी क्यों प्राधारित है, किन्तो अस्तगत विवस्ताओं को वहां से देखना होगा, और ऐसी पोजिशन के अंदर वो अस्तगत नहीं है, और आपके लिए जब अभी साथ जनवरी से लेकर 9 फरवरी 2021 तक का जो समय अंतरा ला रहा है, जो कर्म के साथ में निराशाएं उससे आप फिर से बाहर निकलेंगे और अपनी रफ्तार के साथ में काबिज होते चले जाएंगे, ये भी एक प्रमुक स्थती यहां पर नजर आती है, तो वहीं आप देखिएगा कि भाईयों के साथ में जो संबंदों में एक विचलित करने वाल आधार था, वहां पर भी कई बार ये भी समझने का उसर नहीं देता है, कि ऐसा मेरे लिए हो क्यों रहा है, ये इस्ततिया कहां से निकल कर आ रही है, मैं अपने फ्लो के साथ में था और अब इस फ्लो में कमी क्यों हो रही है, यहीं से आप अपने लिए एक समझ को विकसित करने वाले होंगे, धना अमन के अंदर फिर से जो बड़ोतरी होनी चाहिए, वो आधार कुछ समय के लिए बनेगा, किन्तु यहां किसी भी तरीके की कन्फ्यूज स्टेट में अपनत रहिएगा, जैसे ही नौफरवरी के बाद का समय निकलता है, समय संगरशों के साथ में होगा, उसको आत्म साथ क जिए, जब भी जिवन के अंदर चुनौतियां आती है, वो व्यक्ति को माजने वाली होती है, वो व्यक्ति की ब्रेंस्टॉर्मिंग को बढ़ाने वाली होती है, रिष्टे कौन से तथाकतित हैं, तो रिष्टे कौन से अपने हैं, यह सब को समझ व्यक्ति के साथ में विक आधार लेकर आ रहा है, संभाव बनाओं के सीर्ष की और पहुंचने का जो आधार बनता है, जो कई बार साड़े सांती के नीव के साथ में लगता है, और यही प्रवर्ती यहां कुम राशी के जातकों के सामने है, अस्त गत अशनिदेव के स्तियां जो कर्ज संबंदी पोज नीए आ सकती है, शेर मार्केट संबंदी कोई बेस्ताइट वके साथ में जुड़ावा निवेश है, मेरा आप से निविदन है कि वहां अपने रफ्तार को थोड़ा सा कम करके रखने का प्रयास आप जरूर कीजिएगा, संतान पक्ष के साथ चोटी चोटी जो बादाएं बनी हुई थी, बहां पर भी एक कमी अब आपके लिए आते चले जाएगी, जो हम अभी तक खुद की भावनाव को बड़ी ही आसानी से परतीक व्यापारिक शित्र के अंदर संपरिशित करते चले जा रहे थे, आप जो कह रहे थे, वही अगला वेक्ती समझ रहा था, अब आप जो कहेंगे, कहीं न कहीं वेक्ती उसके उल्टे अर्थ निकाल सकता है, उससे आपको सावधान रहना होगा, नौकरी पेशा जीवन में भी ओवर कमिटेड एपरोच के साथ में आप बचकर चलिएगा, आत्म विश्वास की जो जहलक होती है, उसके अंदर भी थोड़ शहर आभार